बिल्कुल, तो इसका मतलब कि यहाँ पे तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए। वायलेशंस इतने सारे हुए हैं। एक बार फिर मैं आपसे जानना चाहूंगी कि अगर इन होल हम देखें तो कौन-कौन सी धाराएं लगनी चाहिए, क्या कार्रवाई होनी चाहिए और कब तक न्याय मिलना चाहिए, जो सबसे बड़ी बात है जिसके लिए उम्मीद में ये लोग बैठे हुए हैं।
देखिए, सबसे पहले तो शासन को ये चाहिए कि जो भूमियां अवैध रूप से विक्रय की गई हैं उन भूमियों को वो अपने कब्जे में ले और समिति के संचालक मंडल को भंग करते हुए स्वयं जो समिति के सदस्य जिन जिन लोगों को भूखंड उपलब्ध नहीं हो पाए हैं उनको वो प्राथमिकता के आधार के ऊपर जिन्होंने पूरी राशि जमा की हुई है उनको भूखंड उपलब्ध कराएं।
जी, आपने कहा कि शासन को ये करना चाहिए, लेकिन शासन कब करेगा? ये लोग गुहार लगा चुके हैं, एफआईआर दर्ज हो चुकी है, कहीं ना कहीं बिल्डर्स तो इस मामले को कोर्ट तक भी लेकर चले गए हैं, लेकिन अब किस चीज के लिए इंतजार किया जा रहा है, कार्रवाई क्यों नहीं हो रही, ये एक बहुत बड़ा सवाल यहाँ पे है।
यही सवाल तो एक सब लोगों के बीच में है कि शासन की क्या मंशा नहीं है इस चीज को सही करने की, या शासन भी कहीं ना कहीं, शासन के अधिकारी लोग भी कहीं ना कहीं इसमें इन्वॉल्व हैं।
आपसे वकील साहब यहाँ पे मैं बता दूं कि कल भी इस मामले में हम लोग डिस्कशन कर रहे थे, स्टूडियो में चर्चा हो रही थी, दीपक श्रीवास्तव साहब जो वकील हैं खुद, उनसे बातचीत हो रही थी, तो उन्होंने मानवीय पहलू के तहत ह्यूमन ग्राउंड्स पे ये बात कही थी कि मैं फ्री ऑफ कॉस्ट इस केस को अपनी तरफ से लगाऊंगा। क्या आपकी तरफ से इस तरह की कोई पहल आप करना चाहते हैं या किसी तरह की मदद इन लोगों के लिए?
बिल्कुल यदि बिल्कुल यदि कोई सदस्य इस तरह के वो हैं जो पीड़ित हैं तो वो संपर्क कर सकते हैं और हम उनका कार्रवाई करेंगे, उनकी तरफ से बिल्कुल कार्रवाई करेंगे।
जी, वकील साहब का फ़ोन नंबर भी हम जाते जाते आपको बताएंगे और साथ दुबे जी भी हमारे यहाँ पे बैठे हुए हैं। दुबे जी आपसे भी जानना चाहेंगे क्योंकि आप भुक्तभोगी हैं, बहुत लंबे समय से लड़ाई लड़ रहे हैं। वकील साहब यहाँ पे कह रहे हैं कि अगर कोई मदद की दरकार होगी तो वो मदद करेंगे।
जी देखिए, इसमें जो है सर्वधर्म गृह निर्माण समिति के जितने भी ई सेक्टर के सदस्य हैं उन सबसे हम विनम्र निवेदन करेंगे कि वो सब एक मंच पर आ जाएं, वो सब इकट्ठे हो जाएं। हमारे इस बंसल न्यूज़ के कार्यक्रम से जो हमें सहयोग प्राप्त हुआ है, इसमें हमें दो एडवोकेट्स ऐसे मिले हैं जो हमें व्यक्तिगत रूप से पूरी तरह से सहयोग करने को तैयार हैं। तो सब हम लोग इकट्ठे हों और हमारे अपने कानूनी पक्ष को भी हम रखें। इसलिए फिर एक बार निवेदन है कि सारे ये सेक्टर के लोग इकट्ठे हों और यह जो कदाचरण किया गया है और यह जो अधिकारिता रहित तरीके से हमारी भूमि को बेचा गया है, इसे हम मुक्त कराएंगे। और अंतिम हमारा यही निर्णय रहेगा कि अंतिम सांस तक ये लड़ाई लड़ेंगे कि हम सभी लोगों के साथ न्याय हो। भारत में न्याय पद्धति पर विश्वास किया जाता है, हम न्यायिक आधार पर भी जो है हम सारी सफलताएं प्राप्त करें और अपनी अपनी भूमि पर कब्जा लें, हम ये जरूर करेंगे।
वकील साहब आपसे जानना चाहूंगी, उससे पहले दुबे जी मैं आपसे एक बात जानना चाहूंगी, वो जो जमीन है उसके पीछे भी एक बिल्डिंग बनी हुई है, तो उस पे भी छह मंजिला वो बिल्डिंग है, उस पे भी शायद स्टे लगा हुआ है।
जी, पीछे जो आप बता रहे हैं, जो बिल्डिंग जो हमारे इस स्क्रीन में भी दिखाई गई है उसके ऊपर स्टे है।
जी।
स्वयं पीछे जब हमने नपती करवाई थी पिछले इसी वर्ष के जनवरी उनतीस जनवरी के आसपास नपती हुई थी, नपती में उस भूमि पर अधिकरण अतिक्रमण दिखाई दिया था, उसकी शिकायत हुई थी। और जिस समय उसकी शिकायत हमने श्री मनोज श्रीवास्तव जी कमिश्नर साहब को की थी, उन्होंने हमें श्री निकुंज श्रीवास्तव जी कलेक्टर महोदय उनके पास भिजवाए थे और उसके आधार पर उसे संज्ञान में तत्काल लिया गया और उसी समय तत्काल जो है उन्होंने SDM Shri GP Mali ji को यह निर्देश दिए कि वो स्पॉट पे जाएं और वह जो है उस कार्य को रोकें और उसको टोटल प्रतिबंधित करें। लेकिन उसके बावजूद वह बिल्डिंग बन रही है, वो पता नहीं किस बिल्डर के द्वारा बनाई जा रही है जो कानून से परे।
जी।
वहाँ नाम लेते हैं तो कुछ लोग पीराजू का नाम ले लेते हैं, कुछ लोग अन्य लोगों का नाम लेते हैं, कोई Swadesh Builder का नाम लेता है, कोई आर्चेट का नाम लेता है।
जी।
वहाँ तो ऐसी भ्रम की स्थिति, शासन को चाहिए कि सबसे पहले जो है वह उस बिल्डिंग के ऊपर प्रतिबंध लगाए, निर्माण के ऊपर।
लेकिन अभी फिलहाल हाल ही के दिनों में कुछ तोड़ा फोड़ी भी शायद उस बिल्डिंग में हुई थी।
उसका मैडम एक बहुत छोटा सा छज्जा तोड़ा गया था, केवल वो जो है मुंह दिखाई की रस्म जैसी रस्म की गई, एक रस्म है, उससे हम भ्रमित नहीं होंगे।
जी। जी।
हमारा तो कहना है कि उस बिल्डिंग को शासन पहले अधिग्रहण करे और उसके आवंटन संबंधी समस्त कार्रवाइयों पर रोक लगाए।
हिमांशु जी, आपसे जानना चाहूंगी कि स्टे लगा है, उसके बावजूद वहां पे बिल्डिंग बन गई, फिर तोड़ा फोड़ी भी थोड़ी बहुत हो गई जैसा कि कह रहे हैं, तो कितना गंभीर है ये मामला, कितनी गंभीरता से इसे आप लेते हैं?
जी। देखिए, जब एक बार उस पर निर्माण कार्य की रोक लगाई गई है और फिर भी यदि वहां निर्माण कार्य हो रहा है तो निश्चित रूप से कमिश्नर कलेक्टर को यह संज्ञान लेना चाहिए कि उस उस बिल्डिंग में पुनः निर्माण कार्य किस तरह से प्रारंभ हुआ और कौन वैसे व्यक्ति हैं जो वहां पर निर्माण कार्य कर रहे हैं, और संबंधित पुलिस थाने को ये डायरेक्ट करना चाहिए कि वो ये सुनिश्चित रखें कि उस स्थान के ऊपर कोई निर्माण कार्य ना हो, और यदि वो वाकई में अतिक्रमण अतिक्रमित भूमि है और बिल्डर ने गलत निर्माण कार्य किया है तो उस बिल्डर के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उस बिल्डिंग को तुरंत राजसात करते हुए उसको तोड़ने की कार्रवाई की जानी चाहिए।
हिमांशु जी, कहा जाता है ना justice delayed is justice denied, क्या यहाँ पे वो बात सही होती हुई आपको दिख रही है?
जी हाँ, बिल्कुल यहाँ सही हुई तो दिख रही है। सन चौरानवे से, जैसा कि अभी दुबे जी ने बताया कि सन चौरानवे से वो लड़ाई लड़ रहे हैं, आज सत्रह साल हो गए और आज तक सोसाइटी के सदस्यों को ये निश्चित नहीं है कि उन्हें कब, कहां और कितनी भूमि प्राप्त होगी, क्योंकि अब मात्र दो एकड़ पंद्रह डेसिमल जमीन, जैसा कि बताया गया है कि दो एकड़ पंद्रह डेसिमल जमीन वहां उपलब्ध है और उस जमीन के ऊपर भी वो फ्लैट बनाने के विचार में है,
जी।
जी
जी।
तो सदस्यों को कब भूमि प्राप्त होगी ये तो अभी भी निश्चित नहीं है।
जी, उसमें उसके लिए एक आम सभा भी दुबे जी वहां पे हुई थी, तो वहां पे कोई घोषणाएं, कोई निर्णय लिए गए थे?
जी हम देखिए, वहाँ पर जो आम सभा हुई थी वहाँ पर दो प्रकार के रजिस्टर चले।
जी।
इन्होंने गुमराह करने का प्रयास करे थे।
ये कब हुई थी आम सभा?
ये आम सभा पिछले महीने हुई थी और पिछले महीने जब ये आम सभा हुई थी वहाँ पर जो शासकीय अधिकारी कोई गुप्ता थे वहाँ बैठे हुए थे, तो उन्होंने एक बोगस रजिस्टर चलवा के हस्ताक्षर कराए थे।
अच्छा। जी।
जब सदस्यों ने उस पर आपत्ति करे तो वो खड़े होकर हमें डांटने लगे, प्रताड़ित करने लगे। तब सारे लोग हम संगठित होकर जब उनका विरोध करें, हमने कहा कि आप अपना बीट सर्टिफिकेट दिखाइए जिसके आधार पर आप रविवार के दिन आए। रविवार को शासकीय कार्यालयों की छुट्टी होती है, आप बहुत उत्तेजित होकर हमारे बीच में आए हैं, तो पहले वे बताएं तो वो घबरा गए।
जी। हम्म।
हमने कहा आप हमारे साथ थाने चलिए, जहांगीराबाद या टीटी नगर, वहाँ पर आप दस्तावेज दिखाइए और उसके बाद हमें प्रताड़ित करिए। यहाँ पर तो पूरा की पूरा शासन तंत्र जो है सहकारी समिति के साथ मिला हुआ है। हमारी तो मांग ये है कि जब से इसमें जितने भ्रष्टाचार हुए, अधिकारिता रहित तरीके से जो भूमि का जो विनिमय किया गया या विक्रय किया गया है, इसमें लोगों को चिन्हित किया जाए, कौन कौन से अधिकारी संबद्ध काल में रहे और कौन कौन से उसके अंदर संचालक मंडल के सदस्य उनके विरुद्ध कार्रवाई होना चाहिए।
जी वकील साहब, आपसे जानना चाहूंगी, प्रताड़ित किया गया यहाँ पे लोगों को, एक आम सभा थी, उसमें शासकीय लोग आए, उन्होंने प्रताड़ित किया, कितना गंभीर है ये मामला?
बहुत ज्यादा गंभीर मामला है।
क्योंकि डेमोक्रेसी में हम रहते हैं, क्या अब ये कर सकते हैं, इस पर किस तरह की कार्रवाई ये लोग कर सकते हैं?
ये समिति के जो सदस्य उस आम सभा में मौजूद थे उनको चाहिए कि वह इसकी शिकायत न केवल सहकारिता विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों को, वरन शासन स्तर के ऊपर जो वरिष्ठ अधिकारी हैं, कमिश्नर हैं, कलेक्टर हैं, इन सबको उनकी शिकायत करनी चाहिए। नामजद शिकायत है, आप जैसा बता ही रहेंगे कि गुप्ता जी वहां स्वयं मौजूद थे और थानेदार तक जाने की बातचीत हुई थी, तो इस सब की विधिवत रूप से इनको पूरे डिटेल में लिखते हुए और ये चाहिए कि कमिश्नर को उसकी शिकायत करें।
जी, आप एक कानून की आपको पूरी समझ है, आप वकील हैं पेशे से, आपसे जानना चाहेंगे क्योंकि समय अब बहुत कम है, एक शॉर्ट में, संक्षिप्त में अगर आप कोई समझाइश देना चाहें उन बारह सौ लोगों के परिवारों को, तो वो क्या होगा?
सब संयुक्त रूप से कार्रवाई करें, अलग-अलग रूप से कोई व्यक्ति कार्रवाई ना करे। देखिए, ये कहावत है कि जब आदमी इकट्ठे होते हैं तो उसका प्रभाव ज्यादा पड़ता है। जब आप सभी बारह सौ लोग या तेरह सौ लोग या जितने भी लोग उसमें हैं वो सब इकट्ठे होकर एक साथ कार्रवाई करेंगे तो शासन स्तर के ऊपर भी उसका दबाव होगा और ये आवश्यक है कि इस कार्रवाई को आप आगे बढ़ाएं, अपने ये न इस तरह से भ्रमित ना हो कि प्रकरण न्यायालय में चल रहा है इसलिए हम अपना पैसा वापस ले लें।
पंडित जी, समय बहुत कम है, दो शब्द इस पर आप क्या बोलना चाहते हैं, आगे किस तरह की क्या रुख रहेगा आपका?
जी, हम ये कहेंगे कि इस सेक्टर के सारे जो सदस्य हैं वो इकट्ठे हो जाएं। साथ ही हमारी ये मांग है कि जो है इसकी प्रमुख स्तरीय जांच कराई जाए, संबंधित अधिकारी और समिति के जो संचालक मंडल के लोग दोषी हैं इनके विरुद्ध केवल आपराधिक प्रकरण दर्ज होना चाहिए और इन्हें आपराधिक प्रकरण दर्ज करते हुए इन्हें जेल भेजा जाए और इनकी जो सार्वजनिक रूप से घोषणा की जाए कि जो इनकी संपत्तियां हैं वह कुर्क की जाए और हमें राहत दी जाए।
बिल्कुल, ताकि दूसरे कोई इस तरह की धोखाधड़ी ना कहें। हिमांशु राय जी, आप स्टूडियो में आए, अपने बहुमूल्य समय आपने हमको दिया, अच्छी अच्छी चर्चा आपसे हुई, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
बिल्कुल।
दुबे जी, आपने ये आवाज उठाई, इतनी लंबी आप लड़ाई लड़ रहे हैं, उम्मीद यही है कि आगे आपको सफलता और सभी लोगों को सफलता जरूर मिले। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमारी इस खास पेशकश भरोसे के कत्ल में फिलहाल इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।